सफेद शेर। बड़े दिनों बाद शेर और शेरनी को एक बच्चा होता है। वो दूध के जैसे सफेद था। उसे देखकर शेर कहता है,
हमारा बच्चा कितना सुंदर दिख रहा है, भगवान करे इसे किसी की नजर ना लगे।
मैं इसे किसी के नजर आने ही नहीं दूंगी, तो कैसे लगेगी नजर। मैं तो हमेशा इसे अपने आंखों के सामने रखूंगी और सभी जानवरों को अपने बच्चे को देखने ही नहीं दूंगी।
शेरनी ने जंगल में आदेश भेज दिया कि जब कभी राजकुमार शेर और शेरनी के साथ जंगल घूमने निकले तो कोई उसे नजर उठाकर ना देखे, जिस वजह से सारे जानवर शेरनी के आदेश का पालन करते हैं। एक बार कुछ जानवर एक साथ बातें कर रहे थे, तभी वहां लोमड़ी आती है और वो कहती है,
अरे हमारे जंगल का राजकुमार कैसे दिखता है, हमें तो ये पता तक नहीं।
लोमड़ी की बात सुनकर बंदर कहता है, अरे सुना है कि वो सबसे हटकर है और उसका रंग तो बिल्कुल दूध के जैसे सफेद है। मैंने तो आज तक ऐसा सफेद शेर देखा ही नहीं।
तो आज भी कौन सा देख लिया उसे?
सारे जंगली जानवर सफेद शेर को देखने के लिए तरस जाते हैं। शेरनी तो दिन ब दिन अपने बच्चे को गुफा में ही रखने लगती है, ना किसी से मिलना और ना ही किसी के साथ खेलना। ये सब देखकर शेर शेरनी से कहता है,
सुनो शेरनी, ये तुम अच्छा नहीं कर रही हो। अपने बच्चे को गुफा के बाहर निकालो, उसे बाकी बच्चों के साथ खेलने दो। जंगल में अकेला घूमेगा तभी तो उसे जंगल के तौर तरीके पता चलेंगे। यूं तुम उसे गुफा में कैद करके रखोगी तो सोचो क्या हो सकता है।
नहीं नहीं, मैं अपने बच्चे को ऐसे कैसे किसी के साथ खेलने दूं? और जंगल में अकेले छोड़ने की बात तो तुम सोचो ही मत। अगर उसे कुछ हो गया तो फिर क्या करेंगे हम?
अरे तभी तो वो ताकतवर और शूरवीर बनेगा, नहीं तो वो डरपोक और हमेशा दूसरों पर निर्भर रहेगा या दूसरों से डरता जाएगा। ना ही वो शिकार कर पाएगा, ना ही किसी से दोस्ती।
इस तरह से शेर शेरनी को बहुत समझाता है, पर शेरनी सुनने का नाम ही नहीं लेती। तब शेर ही शेरनी को सुधारने के लिए एक प्लान बनाता है। तभी एक दिन सवेरे सवेरे शेरनी को गुफा में उसका बच्चा दिखाई नहीं देता। उसे ना पाकर वो शेर से कहती है,
सुनिए, हमारा बच्चा गुफा में नहीं दिख रहा है, पता नहीं कहाँ चला गया।
अरे मुझे क्या पता, तुम ही देखो, यही कहीं होगा आसपास। उसका अच्छे से ख्याल तो तुम ही रखती हो ना।
शेरनी गुफा और गुफा के बाहर अपने बच्चे को ढूंढने लगती है और जब उसे अपना बेटा दिखाई नहीं देता तब वो बहुत दुखी होकर रोने लगती है।
हाय रे मेरा बच्चा, पता नहीं मेरे बच्चे को किसने चुरा लिया। अब मैं उसके बिना कैसे जीऊंगी।
इस तरह शेरनी रोते ही रहती है। उसकी आवाज सुनकर बाकी जानवर वहां इकट्ठा होते हैं। तब उसे लोमड़ी कहती है।
अरे शेरनी, तुमने अपने बच्चे को लड़ाई भी नहीं सिखाई थी, अब वो घर कैसे वापस आएगा? और ना ही हम तुम्हारे बच्चे को कभी देखा है, फिर हम उसे कैसे ढूंढेंगे?
लोमड़ी की कहने से शेरनी को भी अपने गलती का एहसास होने लगता है। वो बहुत ही उदास होकर रोते हुए रहती है। तब शेर उसे कहता है।
सुनो शेरनी, इस तरह से रोना मत, बंद करो अपना रोना। चलो हम दोनों मिलकर अपने बच्चे को ढूंढते हैं और ज्यादा परेशान मत हो, वो हमें जरूर मिल जाएगा।
ऐसा कहकर वो दोनों अपने बच्चे को ढूंढने निकल पड़ते हैं। बाकी के जानवर भी उनके साथ साथ बच्चे को ढूंढते रहते हैं। ऐसे में ही शेरनी को अपना बच्चा खरगोश के बच्चे के साथ खेलता हुआ दिखाई देता है। शेरनी दौड़ते हुए अपने बच्चे के पास जाती है और उसे गले लगाती है। तब शेरनी का बच्चा कहता है।
माँ, आज ये जितना खुश मैं कभी नहीं था। इन बच्चों के साथ खेलकर मुझे बहुत आनंद आ रहा है।
बच्चे की ये बात सुनकर शेरनी भी बहुत खुश हो जाती है और सारे जानवर भी अपने राजकुमार को पहली बार देखकर वो भी खुश हो जाते हैं। तब शेर कहता है।
देखा शेरनी, हमारा बच्चा सबके साथ घुल मिलकर खेल रहा है, कितना खुश है वो।
हाँ जी, आज के बाद मैं इसे कभी नहीं रोकूंगी। उसे सबके साथ रहना है और उनके जैसे बनकर रहना है। मुझे मेरी गलती का एहसास है।
शेरनी उस दिन के बाद से अपने बच्चे को बाकी जानवरों से मिलने से और खेलने से नहीं रोकती और उसे अपना बचाव कैसे करना ये भी सिखाती है। इसीलिए हमें अपने बच्चे को इतना भी प्यार या उसकी देखभाल नहीं करनी चाहिए जिससे वो खुद की रक्षा ही करना भूल जाए। उसे बाकी बच्चों की तरह ही खेलने और कूदने की आज़ादी देनी चाहिए और उस पर नजर रखनी चाहिए।
शेर और बाघ। एक जंगल का राजा शेर था और मंत्री बाघ था। बाघ शेर का बहुत भरोसेमंद था। हर दिन बाघ शिकार पर जाकर खाना लेकर आता था और शेर उसका खाने को मजे से खाता था। बाद में बचा हुआ खाना बाघ खाता था। इस तरह आराम से समय बीतता गया। एक दिन शेर ने कहा, महामंत्री, शिकार पर जाकर कुछ अच्छा खाना ले आओ। ठीक है महाराज, अभी आपके लिए अच्छा खाना लेकर आता हूँ।
इस तरह बाघ शिकार पर जाकर इधर उधर घूमते रहता है। इतने में जानवरों का एक झुंड दिखाई देता है।
रुको, अपनी जगह से कोई नहीं हिलेगा। महाराज बहुत भूखे हैं, आज उनके भूख मिटाने कौन आ रहा है?
इस तरह पूछते ही सारे जानवर डर से कांपने लगते हैं और मौन हो जाते हैं। फिर बाघ कहता है,
कोई बोल क्यों नहीं रहा है? अच्छा ठीक है, मैं ही कहता हूँ। ओए हिरन, आज तुम महाराज का आहार हो, चलो मेरे साथ।
ठीक है महामंत्री जी। फिर हिरन बाघ के साथ राजा के पास जाती है। इस तरह हर दिन बाघ आकर उसका मनपसंद जानवर लेकर चला जाता है। एक दिन सारे जानवरों का समावेश होता है। हाय, मैंने मेरे दोस्त को खो दिया। इस तरह कब तक चलेगा? कब तक हम लोग महाराज और इस मंत्री पर बलि चढ़ते रहेंगे? क्या ये जीवन उनके आहार बनने के लिए है? हर दिन दो या तीन जानवर अपने प्राण खो दे रहे हैं। अगर ऐसा ही चलता रहा तो और कुछ ही दिनों में कोई नहीं बचेगा।
हाँ हाँ, बिल्कुल सही कहा तुमने। महाराज और मंत्री से बचने का कोई ना कोई उपाय सोचना ही पड़ेगा, नहीं तो किसी का भी प्राण नहीं बचेगा।
तो क्या करें, हमें बचाने कोई नहीं आएगा। हमें ही कुछ ना कुछ उपाय सोचकर खुद को बचाना चाहिए।
हाँ हाँ, लेकिन राजा और मंत्री बहुत बलवान हैं, हम उनसे मुकाबला नहीं कर सकते, इसीलिए बहुत चालाकी से वार करना होगा। हम बुद्धि के बल से इनका सामना करेंगे।
इस तरह सबको उपाय बताकर लोमड़ी वहां से चली जाती है। अगले दिन बाघ शिकार पर निकलकर जानवरों के लिए देखते रहता है। इतने में वहां लोमड़ी आती है। महामंत्री जी, आ, आप कहाँ जा रहे हो?
महाराज के लिए खाना लेने जा रहा हूँ। क्या बात है, आज कोई दिखाई क्यों नहीं दे रहा है?
अरे क्या आप नहीं जानते? आज सारे जानवरों ने समावेश रखा है।
क्या समावेश? किस लिए?
आ, मुझे तो सारी बात पता नहीं, पर कुछ कुछ जानती हूँ मंत्री जी।
जल्दी बताओ क्या है?
समावेश आपके लिए है मंत्री जी। महाराज से भी ज्यादा चालाक और बलवान हो, इसीलिए हमें बचाने की शक्ति आपके पास ही है। हमें खाने का हक भी सिर्फ और सिर्फ आपका है। इतना ही नहीं, आप अच्छे तरह से पालन कर सकते हो। ऐसे सारे विषय पर समावेश में चर्चा करने वाले हैं।
क्या अगर ये बात महाराज को पता चला तो सबको जान से मार देंगे वो।
अरे लेकिन चर्चा करने में गलत क्या है? आप ही सोचिए, आपकी तरह महाराज शिकार नहीं करते। हर दिन आप ही शिकार करके उनके लिए खाना लेकर जाते हो और उनके खाने के बाद उनका झूठा खाते हो। इसका मतलब मेहनत आप करें और वो मुफ्त के रोटियां तोड़े। आपको देखकर बहुत दया आती है।
अ, तुम्हारी बातों में सच्चाई तो है, लेकिन मैं क्या करूं? महाराज के आदेश का पालन करना ही होगा ना।
क्या आप हमेशा मंत्री ही बनकर रहेंगे? किसी दिन आपको भी राजा बनना चाहिए। एक बार सोचिए, अगर आप महाराज बन गए तो सारा जंगल आपके कब्जे में रहेगा। आप जो बोलो वही होगा।
अ, वो तो ठीक है, लेकिन क्या मुझे राजा बनने का योग्य है?
अगर आप चाहे तो कल के कल ही आप राजा बन सकते हो। हम सब आपको ही सपोर्ट करेंगे। हमारे सारे वोट आपके हैं। चलिए आपको समावेश का जगह दिखाता हूँ। इस तरह लोमड़ी के साथ बाघ जाता है। थोड़ी दूर जाने के बाद जानवरों का झुंड दिखाई देता है। बाघ को देखते ही सारे जानवर एकदम से महामंत्री की जय हो, महामंत्री की जय हो ये कहकर नारे लगाते हैं। महामंत्री जी देखो ना, हम सब आपको ही सपोर्ट करते हैं। अब आप ही सोचिए कि क्या करना होगा।
अब अच्छा ठीक है।
फिर बाघ शेर के पास जाता है। लोमड़ी की बातों में मुग्ध होकर बाघ शेर के लिए खाना ले जाना भूल जाता है।
महामंत्री, आज क्या लेकर आए हो? पता नहीं, आज एक भी जानवर नहीं दिखाई दिया। बहुत ढूंढा था लेकिन खाना नहीं मिला। मुझे बहुत भूख लगी है, फिर से शिकार पर जाओ। मैं बहुत थक गया हूँ, अब मुझसे नहीं होगा। तुम्हें राजा का आज्ञा पालन करना होगा, वरना जानते हो ना इसका अंजाम क्या होगा। कुछ नहीं होगा, आप मेरा कुछ भी नहीं कर सकते। बुद्धि बल और भुज शक्ति में आपसे कहीं बेहतर हूँ। इतने सालों से आपका महामंत्री हूँ, लेकिन आपने कभी मेरा आदर नहीं किया। क्या हुआ महामंत्री, तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? जंगल में क्या हो रहा है आपको कुछ भी नहीं पता। सभी जानवरों का सपोर्ट किससे है, पहले ये तो पता कीजिए।
इस तरह बाघ वहां से चला जाता है। फिर शेर के पास लोमड़ी आकर कहती है, आ, अरे महाराज की इतनी बेइज्जती की, इतनी बेइज्जती की, लगता है महामंत्री की नजरों में आपका कोई मोल नहीं है।
पहले ये बताओ कि जंगल में क्या हो रहा है।
अ, वो, वो, वो महाराज, मंत्री जी सारे जानवरों को आपके खिलाफ भड़का रहा है और आप पर हमला करके खुद राजा बनने का सपना देख रहे हैं।
क्या महामंत्री इतना बड़ा धोखा दे रहा है?
हाँ महाराज, आप चाहे तो अभी चलकर देख लें, सारे जानवरों के साथ मंत्री जी रहेंगे।
अच्छा ठीक है, चलो।
इस तरह शेर ने लोमड़ी के साथ थोड़ी दूर जाकर देखा तो वहां जानवरों के साथ बाघ दिखाई देता है। देखा महाराज, आपके खिलाफ जानवरों को कैसे भड़का रहे हैं, फिर भी कोई भी जानवर उनके बातों में नहीं आएगा, सब आपको ही सपोर्ट करते हैं।
अभी इस मंत्री का अंत करता हूँ।
अरे नहीं नहीं, ऐसे जानवरों के सामने आप बुरे बन जाओगे, इसीलिए जो कुछ भी करना है सबके सामने कीजिए, सबको दिखा दीजिए कि आप कितने बलवान हैं। जब आपका गौरव और बढ़ेगा। ये कहकर वहां से चली जाती है। फिर लोमड़ी बाघ के पास जाकर कहती है, वाह रे वाह, महाराज बनने का सपना कल ही पूरा होगा। अपना पूरा शक्ति लगाकर उस महाराज को हरा दीजिए, तब आप ही इस जंगल के राजा बनोगे।
इस जंगल का होने वाला महाराज हूँ मैं।
होने वाले महाराज की जय हो, होने वाले महाराज की जय हो। फिर बाघ वहां से चला जाता है। अगले दिन सुबह समावेश होता है, जब शेर कहता है,
सुना है कुछ लोग राजा बनने के सपने देख रहे हैं, <laughs> इसीलिए सबको मेरे खिलाफ भड़का रहा है। अब सुनो, जो कोई भी मुझे हराएगा इस जंगल का राजा बनेगा। <laughs> इतनी हिम्मत किसमें है? अभी आओ, अभी मैं उसको अंत करता हूँ। खबरदार!
ये सुनकर सारे जानवर डर से कांपने लगते हैं। इतने में बाघ आगे आकर कहता है,
आपके धमकियों से कोई नहीं डरता राजा जी, सबका सपोर्ट मुझे ही है। मैं आपसे मुकाबला करूंगा और आपको हराऊंगा और इस जंगल का राजा बनूंगा। तो अब देर किस बात की है, चलो।
इस तरह शेर और बाघ में एक भयंकर लड़ाई होती है। कुछ ही देर के बाद दोनों बहुत बुरी तरह से घायल हो जाते हैं। आखिरकार शेर मर जाता है। फिर थोड़ी देर के बाद बाघ में हिलने की शक्ति भी नहीं होती। फिर कहता है,
मैं जंगल का राजा हूँ, मैं जंगल का राजा।
ये कहते हुए वो मर जाता है। इससे सारे जानवर बहुत खुश हो जाते हैं और अपनी आजादी का जश्न मनाते हैं। दोस्तों, राजा और मंत्री का खेल खत्म हुआ, इसीलिए आज बहुत खुशी का दिन है। आगे से हम लोग बहुत खुश और सुरक्षित रहेंगे। वाह दोस्त वाह, तुमने साबित किया कि अपनी बुद्धि के बल से कितना भी बलवान शत्रु को हम आसानी से सामना कर सकते हैं। आप कोई चिंता नहीं दोस्त। फिर खुशी खुशी सारे जानवर वहां से चले जाते हैं।
तीन बकरे भाई और राक्षस। बहुत समय पुरानी बात है। एक जंगल में तीन बकरे भाई रहते थे। वो हमेशा साथ रहते, साथ ही घास खाते और खूब मस्ती करते। धीरे धीरे दिन यूं ही गुजरते जा रहे थे। लेकिन अब गांव में बारिश ना होने की वजह से उनके गांव की वो घास अब सूखने लगी थी।
अरे भैया, अब हम कहाँ जाएंगे? ये घास तो सूखती ही जा रही है। हाँ, तुम सही कह रहे हो। अगर इसी तरह से चलता रहा तो हमारे पास खाने को कुछ नहीं होगा।
लेकिन तभी तीसरा भाई बोला,
भैया, मेरे पास एक तरकीब है। वो झील के उस पार बहुत सारी हरी घास है। अगर हम वहां चले जाएं तो जिंदगी भर पेट भर कर खाते रहेंगे, कभी कोई तकलीफ नहीं होगी।
हाँ, तुम सही कह रहे हो।
अरे लेकिन भैया, झील पार करने के लिए वो जो पुल है उस पर तो राक्षस रहता है। वो किसी को वो पुल पार नहीं करने देता, सबको मार डालता है। क्या आपको पता नहीं?
अगर हम वहां गए तो वो हमें भी मार डालेगा।
तीनों भाई अब सोच में पड़ गए थे। तभी बड़ा भाई बोला,
मेरे दिमाग में एक तरकीब है, आओ मैं तुम्हें बताता हूँ।
तीनों एक साथ गए और बड़े भाई ने सबके कान में कहा। बस एक जबरदस्त प्लान तैयार हो चुका था। तीनों पुल की तरफ निकल लिए। जब वो पुल के पास पहुंचे तो वो तीनों एक पेड़ के पीछे जाकर छुप गए। कुछ देर में बड़े भाई ने सबसे छोटे बकरे को इशारा किया और वो पुल पार करने के लिए चल दिया। तभी वहां पर बड़ा सा राक्षस आ गया।
<laughs> तुम्हारी इतनी हिम्मत, छोटे से होकर मुझसे पंगा लेते हो? मेरा पुल क्रॉस करने आए हो? अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम्हें मारकर खा जाऊंगा।
बेचारा बकरा जोर से डरा, लेकिन हिम्मत बटोर कर उसने राक्षस से कहा, महाराज, मैं एक छोटा सा मामूली सा मरा टुचा सा बकरा हूँ। मुझे खाकर तो भला आपकी भूख भी नहीं मिटेगी। मैं तो आपके नाश्ते के लायक भी नहीं हूँ।
अगर आप मेरी बात माने तो पीछे मेरा भाई आ रहा है, वो मुझसे बहुत बड़ा है, उसको खाकर आपकी भूख मिट जाएगी। कृपया मेरी बात मान ले महाराज। राक्षस को महाराज सुनकर बड़ी खुशी हुई और फिर उसने बोला, हाँ, सही कह रहे हो तुम, तुम में तो बिल्कुल भी दम नहीं, तुम्हें खाकर मेरा कोई भला नहीं। जाओ यहाँ से, मैं तुम्हारे भाई का इंतजार करूंगा। ये सुनते ही छोटा बकरा पुल क्रॉस कर गया। थोड़ी देर बाद पेड़ के पीछे छुपे दूसरे भाई ने पुल क्रॉस की। बस राक्षस ने उसे घेर लिया।
हो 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 हो, अब मैं तुमको खाऊंगा, तुम तो काफी मोटे ताजे हो।
राक्षस की बात सुनकर बकरे ने कहा, महाराज मुझे क्षमा करें, लेकिन मुझे खाकर तो बस आपके नाश्ते का इंतजाम होगा। अगर आप थोड़ा और इंतजार करेंगे, मेरा बड़ा भाई पीछे ही आ रहा है, वो मुझसे ज्यादा बलशाली है। अगर आपने उसे मारा तो कम से कम दो तीन दिन का खाने का इंतजाम हो जाएगा। कृपया कर महाराज मेरी बात माने। राक्षस एक बार फिर से महाराज सुनकर खुश था। उसने दूसरे बकरे को भी जाने दिया। तीनों भाइयों में सबसे बड़ा बकरा पुल पर आया। राक्षस ने जैसे ही उसे देखा, उसने सींग से वार कर दिया। राक्षस को संभलने का मौका ही नहीं मिला। वो धड़ाम से जाकर पुल के नीचे नदी में गिर गया और फिर कभी वापस नहीं आया। और तीनों भाइयों ने आराम से पुल क्रॉस किया और पुल के दूसरी तरफ घास ही घास थी। पेट भर कर उन्होंने घास खाई और खुशी खुशी वहीं रहने लगे। तो देखा आपने, जब हम धैर्य और दिमाग से बिना डरे कोई काम करते हैं तो चाहे मुसीबत कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, हमें सफलता मिलती है।
ये कहानी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए। ऐसी और कहानी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।